नमस्कार, मैं हूँ प्रीति सिंह और आप देख रहे हैं INN24। रुक करते हैं खबरों की तरफ। घनश्याम वाटिका ऑफिसर्स कॉलोनी सक्ती में आज विश्व बाल श्रम निषेध दिवस के उपलक्ष्य में जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इन पलों में जिला एथलेटिक्स संघ के द्वारा संचालित प्रशिक्षण शिविर में प्रशिक्षार्थी बच्चों को प्रथम अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश डॉक्टर ममता भोजवानी, मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी श्रीमती गंगा पटेल, न्यायिक मजिस्ट्रेट दिव्या गोयल, उच्च न्यायालय अधिवक्ता चितरंजन पटेल ने बाल श्रम निषेध कानून की जानकारी देते हुए बच्चों के उज्जवल भविष्य की कामना की। न्यायाधीश डॉक्टर ममता भोजवानी ने अपने उद्बोधन में बच्चों को पूरे लगन के साथ परिश्रम करते हुए खेल के साथ शिक्षा के क्षेत्र में सफलता अर्जित करने के लिए प्रेरित किया। तो वहीं मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी श्रीमती गंगा पटेल ने बच्चों के साथ उपस्थित लोगों से 14 साल से कम उम्र के बच्चों को किसी भी श्रम के कार्य से दूर रखकर उन्हें पढ़ाई लिखाई पर जोर देने का आग्रह किया। न्यायिक मजिस्ट्रेट दिव्या गोयल बाल श्रम निषेध कानून की विस्तार से जानकारी देते हुए बताया कि बच्चों को किसी भी प्रकार से श्रमिक का कार्य लिया जाना अपराध है, जिससे समाज को बचना चाहिए। उच्च न्यायालय अधिवक्ता चितरंजन पटेल ने स्वागत उद्बोधन करते हुए कहा कि आज बाल श्रम दिवस पर हम सभी संकल्प ले कि देश के भविष्य इन नन्हे बच्चों को अल्प आयु में श्रम अथवा मजदूरी के कार्य में धकेलने के बजाय उनके प्रतिभा को पहचान कर उसे निखारने का काम करें तो देश के सुनहरे भविष्य का मार्ग प्रशस्त होगा। कार्यक्रम की शुरुआत में जिला एथलेटिक्स संघ के सचिव एन पी गोयल ने राज्य व राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ियों का अतिथियों से परिचय कराते हुए एथलेटिक्स संघ के गतिविधियों की जानकारी दी गई। साथ ही बच्चों ने अपने प्रतिभाओं के प्रदर्शन से अभ्यागतों का मन मोह लिया। आज विश्व श्रम दिवस पर घनश्याम वाटिका में आयोजित गरिमामय कार्यक्रम में विधिक सेवा समिति के विकास कुंभकार उमा वर्मा, मनीष साहू, अधिवक्ता रथराम पटेल, उदय मधुकर की सक्रिय सहभागिता रही।
आज हम विश्व बाल श्रम निषेध दिवस जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर 12 जून को मनाया जाता है, उसी के उपलक्ष्य में आज बच्चों के बीच उपस्थित हुए थे और ये बहुत ही सुखद अनुभव रहा जो आज हमें नेशनल और स्टेट लेवल के बच्चे खिलाड़ियों से मिलने का मौका मिला और आज पता चला कि सक्ती प्रदेश में इतने प्रतिभाशाली बच्चे हैं। तो आज हमने विश्व बाल श्रम निषेध दिवस के बारे में बच्चों को जानकारी दी और हम इन बच्चों के सुखद भविष्य के लिए बहुत अच्छी कामना करते हैं और उन्हें उन, हमारी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएँ।